स्मग्र शिक्षा अभियान के तहेत राज के केंद्र प्रात्मिक पाठशाला स्वारगाट में सोमवार को विकलांग बच्चों के लिए एक दिवस्य खेलकुद वे चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन किया गया प्रतियोगिता का शुबारम स्मग्र शिक्षा अभियान के खंड परियोजना अधिकारी जगदीप सिंग ने किया इस खेलकुद वे चित्रकला प्रतियोगिता में 12 चात्रों वे 12 चात्राओं ने मिलकर कुल 24 बच्चों ने भाग लिया खेलकुद में पहुंचे 11-15 आयूवर के बच्चों के लिए 100 मिटर दौड वे 6-10 आयूवर के बच्चों के लिए 50 मिटर दौड लोकोमोटर बच्चों के लिए एसिस्टेंट वाक वे गोला फेंक प्रतियोगिता करवाईगी अंत में चित्रकल्ला प्रतियोगिता का आयरजिन किया गया। कारेक्रम का समापन राजकिय वरिष्ट माध्यमिक बाठशाला स्वारगाट के प्रधानाचार्य कुल्दीप चन शर्मा ने विदिवित रूप से किया। इस दोरान प्रिधानाचारे कुल्दीप चन शर्मा ने सभी बच्चों को सम्मानित भी किया। इस प्रकार के आयोजन इन विशेश अवशक्ताओं वाले बच्चों को सरवांगिन विकास के सामान अवसर कुपलव धकराने के लिए तथा सामाजिक धांचे की मुख्य धारा में इनका स्थान सुनिश्चित करने के लिए आयोजित करवाये जा रहे हैं। मेरा समाज के समी वर्गों से आवान है कि इन बच्चों को निरंतर, प्रोटसाहन दें तथा इनके माता पिताब वो ऐसे आयोजनों में इनकी भागेदारी सुनिश्चित करने के लिए प्रेरित और प्रोटसाहन अवसर करें। झाल